नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से कमाई करने के लिए तैयार हो जाइए। मैच है श्रीलंका और अफगानिस्तान का, और इस मैच के अंदर कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो आपको स्मॉल लीग में क्लीन स्वीप करके दे सकते हैं, उनके बारे में वीडियो में बता दूंगा। और साथ ही ग्रैंड लीग में आप किन खिलाड़ियों पर रिस्क ले सकते हो, इसके बारे में भी इस वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ध्यान से देख लेना, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन आपको यहां मिलेगी वो पूरे यूट्यूब में आपको कोई नहीं देने वाला। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर देना, जिससे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। और टॉस के टाइम पे अगर टीम में कोई चेंजेस होते हैं या फिर कोई जरूरी न्यूज जो मुझे आपको प्रोवाइड करनी है वो मैं आपको Telegram पे दे देता हूं। तो अगर आप लोग Telegram पे नहीं हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो आपको पहला लिंक मिलता है आप उस पर क्लिक करके हमें Telegram पे ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आपको ये जो क्यूआर कोड दिख रहा है आप इसे स्कैन करके भी हमें Telegram पे ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं वेन्यू के बारे में। मैच होगा महिंदा राजपक्षे स्टेडियम में। इस मैदान पर दोस्तों अभी तक खेले गए हैं 18 मैचेस। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ओडीआई मैच है, ऐसा नहीं कि टॉप ऑर्डर के प्लेयर रख लिए काम हो गया। यहाँ पे आपको सही नॉलेज होना जरूरी है, तो ध्यान से वीडियो को देख लेना। इस मैदान पे जो 18 मैचेस खेले गए, जिनमें से 10 बार चेस करने वाली टीम ने मैच को विन किया। एवरेज स्कोर 270 का है, 9 बार 300 से ऊपर का स्कोर इस मैदान पे बन चुका है। मतलब एक अच्छा बैटिंग विकेट आपको देखने मिलता है, बल्लेबाज कैप्टनसी की बहुत अच्छी चॉइस बन सकते हैं। अब इस मैदान पर जो आखिरी मैच खेला गया था दोस्तों वो हुआ था 2020 में। उसके पहले 2017 में मैचेस खेले गए थे। स्कोर देखिएगा 345, 300, जिम्बाब्वे जैसी टीम ने 300 का आंकड़ा पार किया और यहां पे आप देखेंगे 203 का स्कोर। अब स्कोर करने वाले प्लेयर कौन-कौन से थे, तो यहां पे देखिए एक शतक अविष्का फर्नांडो, निरोशन डिकवेला ओपन करने आए थे एक और शतक। यहाँ पे आप देखेंगे मस्कात्जा ओपन करने आए थे एक और शतक। जिम्बाब्वे तक से आपको शतक देखने मिल गया। सेकंड इनिंग में देखिए शाई होप 51 ओपन करने आए थे, क्रैग इरविन नंबर 4 पर बैटिंग कर रहे थे 69 किया, गुनाथिलका ओपन कर रहे थे 116 किया, यहाँ पे मस्कात्जा ओपन कर रहे थे 73 किया। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि दोस्तों जब आपको अच्छा बैटिंग विकेट देखने मिलेगा तो नॉर्मली जो टॉप ऑर्डर के अच्छे प्लेयर है जिनका रिकॉर्ड बढ़िया है वो आपको बढ़िया स्कोर करके दे जाएंगे। तो आपके लिए सबसे बड़ा डाउट क्लियर हो जाता है यहाँ पे कि आप टॉप ऑर्डर से एक अच्छे बल्लेबाज को अपना कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अब यहाँ पर आपको स्पिनर्स के खाते में विकेट्स देखने मिले हैं। ऐसा नहीं है कि दोस्तों बैटिंग विकेट है तो स्पिनर्स को विकेट नहीं मिले, स्पिनर्स ने भी विकेट निकाले हुए हैं, मतलब आप स्पिनर्स को भी अपनी टीम में जगह दे सकते हो। तो दोस्तों ये सारी चीजें आपकी क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात कर लेते हैं दोनों टीमों के बारे में। दोनों टीमों ने टोटल खेले हैं 7 मैचेस, जिनमें से 4 जीते हैं श्रीलंका ने, 2 जीते हैं अफगानिस्तान ने। टी ट्वेंटी नहीं है कि दोस्तों एक तरफा भारी पड़ जाएगी अफगानिस्तान की टीम, ऐसा नहीं होगा। जो पूरा मैच बढ़िया खेलेगा वही यहाँ पे दोस्तों जीतता है। अब यहाँ पर देखिएगा आखिरी मैच खेला था अफगानिस्तान ने 313 किया, श्रीलंका ने चेस कर लिया था, जिसमें इब्राहिम जादरान का एक सौ बासठ, ये जो खिलाड़ी है इसका सिलेक्शन परसेंटेज 40 के इर्द गिर्द घूम रहा है, जबकि दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे शतक यहाँ था और शतक यहाँ पर भी था। तो इब्राहिम जादरान थोड़ा नजर रखिएगा, कैप्टन कर सकते हो जीएल के अंदर, स्मॉल लीग में भी बना सकते हो। नजीबुल्लाह जादरान 77, राशिद खान 4 विकेट, मोहम्मद नबी 2 विकेट। यहाँ पे निशांका का नाम आपको नजर आता है, निशांका आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगे। यहाँ पे मेंडिस है, यहाँ पे वानिंदु हसरंगा छियासठ प्लस दो विकेट है। इसके अलावा चंडीमल, असलांका, दसुन सनाका, कसुन रजिता और वानिंदु हसरंगा के दो विकेट है। तो इसके अलावा आप यहाँ पे देखें रहमत अली बावन, नजीबुल्लाह बयालीस, फजल हक फारूकी चार विकेट, गुलबदीन नईब के तीन और यामीन अहमद जई ने निकाले थे दो विकेट। अब दोस्तों दोनों टीम के रिकॉर्ड्स आपको दिखाता हूं, जहां वीडियो पसंद आ जाए वहीं लाइक कर देना। पहले प्लेइंग इलेवन से शुरुआत करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज कि राशिद खान इस मैच में नहीं है। राशिद खान को अगर आपने रख रखा है तो अभी हटा देना। तो यहाँ पे देखिए ओपन करते हुए मिलेंगे अफगानिस्तान की तरफ से गुरबाज और इब्राहिम जादरान, ये वो खिलाड़ी जिसने दो शतक किए थे। और पावर प्ले और डेथ ओवर में गेंदबाज मिलेंगे फरीद फजल और अजमतुल्लाह ओमरज़ई। यहां से आपको मिलते हैं पतुम और दिमुथ करुणारत्ने। पावर प्ले में आपको गेंदबाजी करते हुए देखेंगे कसुन रजिता और साथ में चमिका करुणारत्ने। और इसके अलावा मथीशा पतिराना अगर वो खेलते हैं, उनका रिकॉर्ड और उनको रखना है या नहीं ये मैं आपको Telegram पे बता दूंगा, तो Telegram पे ज्वाइन कर लेना। श्रीलंका के प्लेयर्स के वेन्यू रिकॉर्ड आपको दिखाता हूं कि इस मैदान पर इन खिलाड़ियों ने पहले कैसा खेला है। तो शुरुआत करेंगे यहाँ पे करुणारत्ने से। तीन पारी पांच रन, बेकार रिकॉर्ड। कुशल मेंडिस का रिकॉर्ड बढ़िया है, एक शतक लगाया। एंजेलो मैथ्यूज का पांच पचास का एवरेज है और पांच बार इस मैदान पे पचास से ऊपर का स्कोर है। इसके अलावा डिसिल्वा ने एक में बारह किया। गेंदबाजी में सिर्फ एक हसरंगा है जिन्होंने चार पारी में इस मैदान पर आठ विकेट निकाले हुए हैं। अब दोस्तों यहां से श्रीलंका की पूरी टीम का रिकॉर्ड दिखाऊंगा, कमजोरी बता दूंगा, स्ट्रेंथ बताऊंगा, किस खिलाड़ी को टीम में क्यों रखना है वो हम डिस्कस कर लेंगे, पर ध्यान से देख लेना। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों पथुम निसांका के बारे में। तो इन्होंने अफगानिस्तान के सामने किया है इकसठ का एवरेज तीन पारियों में और एक पचास है, रिकॉर्ड बढ़िया है। पिछले अगर हम इनके ओडीआई कैरियर की बात करें तो तेईस पारी में बत्तीस का एवरेज है, सात बार बड़ा स्कोर है, मतलब हर तीसरी पारी में एक अच्छा स्कोर ये दे जाते हैं, वो भी सेकंड इनिंग में। आप देखेंगे सेकंड इनिंग में एवरेज 50 का है और तीन पचास है। अब अगर कैप्टन वाइस कैप्टन सोच रहे हैं तो सेकंड इनिंग में बना सकते हैं, लेकिन एक जो चीज आपको देखनी है वो है इनकी कमजोरी। इनको लेफ्ट आर्म मीडियम जो गेंदबाज होते हैं वो परेशान करते हैं और इस टीम के पास में एक नहीं दो गेंदबाज हैं जो कि पावर प्ले में ही गेंदबाजी करते हैं, तो अब इनके लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं। ऐसे में एज अ प्लेयर रख लेना, अगर आउट भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, रिकॉर्ड बढ़िया है इसलिए कह रहे हैं, और बाकी ग्रैंड लीग की टीम में छोड़ा जा सकता है कुछ टीमों में। फिर है दोस्तों दिमुथ करुणारत्ने, अफगानिस्तान के सामने रिकॉर्ड एवरेज है 26 का और पिछले तीन से चार सालों में 36 का एवरेज और पांच बार 50 से ऊपर का स्कोर है। कितनी पारियों में? 17 पारियों में, तो ऑलमोस्ट हर चौथी पारी में बढ़िया कर देते हैं।
हर चौथी पारी में बढ़िया स्कोर बना देते हैं। पहले बैटिंग करते हुए भी रिकॉर्ड बढ़िया है, सेकंड बैटिंग करते हुए भी रिकॉर्ड बढ़िया है, लेकिन अफगानिस्तान के सामने थोड़ा सा फंसे हैं। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग के सामने 16 का एवरेज है और ऑफ ब्रेक के सामने 27 का एवरेज है। अब इन्हें टीम में रखना है या फिर किसी और को, आगे रिकॉर्ड देखेंगे, अगर कोई दूसरे खिलाड़ी का रिकॉर्ड बढ़िया नहीं होगा तो इनको जगह दे देंगे। नबी और मुजीबुर रहमान, दोस्तों यहाँ पे मुजीबुर रहमान अकेले ऐसे गेंदबाज हैं जो पावर प्ले में गेंदबाजी कर सकते हैं, नबी नहीं करते हैं। ये 20 ओवर के बाद आएंगे तो नबी से दिक्कत नहीं है, दिक्कत ज़्यादा हो सकती है मुजीब से। इसके बाद दोस्तों नंबर तीन पे मिलते हैं कुशल मेंडिस। अफगानिस्तान के सामने पांच पारी बहत्तर रन अट्ठारह का एवरेज है, एक बार पचास से ऊपर का स्कोर है। और अगर हम बात करें पिछले दो सालों के अंदर तो 19 पारी में 29 का एवरेज है, तीन बार 50 से ऊपर का स्कोर है, ऑलमोस्ट हर छठवीं पारी में बड़ा स्कोर बनाते हैं। अब दोस्तों ये रिकॉर्ड कोई खास नहीं है, बस इतना है कि अगर 25 रन कर दिए, 40 रन कर दिए, साथ में विकेट कीपिंग से दो या तीन कैच पकड़ ली तो उसका बेनिफिट मिल सकता है। अब देखा जाए तो इन्हें ऑर्थोडॉक्स से समस्या है, राइट आर्म मीडियम से समस्या है और ऑफ ब्रेक गेंदबाजी से दिक्कत है। ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करने वाले मोहम्मद नबी इन्हें पहले भी दो बार आउट कर चुके हैं और इसके अलावा अजमतुल्लाह ओमारजई और मुजीबुर रहमान दो गेंदबाज और हैं जो इन्हें परेशान कर सकते हैं। नंबर चार पर आपको मिलते हैं दोस्तों एंजेलो मैथ्यूज, जिन्होंने अफगानिस्तान के सामने सैंतीस के एवरेज के साथ में 45 हाईएस्ट स्कोर किया है और पिछले चार सालों में इकतीस का एवरेज है, जिसमें चार बार बड़े स्कोर किए हैं। कितनी पारियों में? सत्रह पारियों में, मतलब हर चार पारी के बाद में इनके बैट से एक अच्छा स्कोर निकलता है। दिक्कत यह है कि कमजोरी यह है दोस्तों इनकी कि लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने थोड़ा सा फंस जाते हैं, साथ में राइट आर्म मीडियम ने भी थोड़ा परेशान किया है। लेकिन एक प्लस पॉइंट ये है कि लेफ्ट आर्म मीडियम जो है वो पावर प्ले में गेंदबाजी करेंगे, फिर करेंगे डेथ में, तो शायद इनसे आमना सामना नहीं होगा। दिक्कत होगी राइट आर्म मीडियम से और मोहम्मद नबी से, जो कि पहले इन्हें दो बार आउट कर चुके हैं। तो राइट आर्म मीडियम कौन है यहाँ पे? अजमतुल्लाह ओमरज़ई। इसके बाद दोस्तों नाम है चरिता असलांका का, इनका रिकॉर्ड बढ़िया है अफगानिस्तान के सामने भी और पिछले दो सालों में भी, तो इस खिलाड़ी को आप अपनी टीम में जगह दे सकते हो। इनको राइट आर्म फास्ट बॉलिंग परेशान करती है जो कि इस टीम के पास में नहीं है। लेफ्ट आर्म मीडियम परेशान करते हैं जो कि इस टीम के पास में है जरूर, लेकिन जब ये बैटिंग करेंगे तब आपको गेंदबाजी करते हुए शायद नजर ना आए, फिर इनसे डेथ ओवर में आमना सामना हो सकता है। फिर दोस्तों धनंजय डिसिल्वा है जो कि ऑलराउंडर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करके देंगे। हालांकि अफगानिस्तान के सामने बैटिंग उतनी अच्छी हुई नहीं है, पिछले दो सालों में भी बैटिंग 27 का ही एवरेज है, लेकिन गेंदबाजी में लगभग पाँच से छः ओवर करके दे सकते हैं, उसका बेनिफिट मिल सकता है। 18 पारी में 16 विकेट इनके खाते में वैसे दर्ज है। कमजोरियों की बात करें तो ऑर्थोडॉक्स के सामने 21 का एवरेज है, राइट आर्म मीडियम के सामने 14 का और ऑफ ब्रेक के सामने 18 का एवरेज है। तो मुजीबुर रहमान, अजमतुल्लाह ओमरज़ई और मोहम्मद नबी, इनके नाम आपको देखने मिलेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पे है दसुन सनाका।
दसुन सनाका अफगानिस्तान के सामने 20 का एवरेज है और पिछले दो सालों में 26 का एवरेज है। जो दो शतक लगाए हैं वो दोनों शतक चेस करते हुए आए हैं। और दोस्तों ये सेकंड बैटिंग करते हुए आप देख सकते हो चाइना मैन के सामने फंसे हैं, 10 का एवरेज है। अब आपको यहाँ पे मिलते हैं नूर अहमद। नूर अहमद जो कि अच्छा खासा एक्सपीरियंस लेकर आ रहे हैं आईपीएल का, और इसके अलावा राइट आर्म मीडियम के सामने 25 का एवरेज है, लेग ब्रेक के सामने 19 है। अब चूंकि राशिद खान तो है नहीं तो दोस्तों ये दिक्कत इनकी खत्म हो जाएगी। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों चमिका करुणारत्ने, 21 पारी में 24 विकेट है, थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं, गेंदबाजी एवरेज है, डेथ ओवर में विकेट निकल जाता है, उसका बेनिफिट मिल जाता है इन्हें। और फिर आते हैं दोस्तों वानिंदु हसरंगा, अफगानिस्तान के सामने इनके खाते में 5 विकेट है और पिछले दो सालों में 22 विकेट है। पहले गेंदबाजी करते हुए 7, सेकंड गेंदबाजी करते हुए 15 विकेट है, तो स्पेशली सेकंड इनिंग ज़्यादा बढ़िया करते हैं। इसके बाद दोस्तों कसुन रजीता है, यहाँ पे आप देखेंगे 7 विकेट, यहाँ आपको 26 विकेट मिलेंगे। कारण वेरिएशन का बहुत अच्छा इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से आप इनके खाते में बढ़िया विकेट देख रहे हैं। तो ये खिलाड़ी आपकी टीम में जगह बनाएगा जीएल स्मॉल लीग दोनों में। और इसके बाद दोस्तों महीशा तीक्षाना है, जिन्होंने 3 विकेट यहाँ और 12 पारी में 13 विकेट यहाँ निकाले हुए हैं। और इसके बाद दोस्तों अगर पतिराना खेलते हैं तो आप उन्हें टीम में रख सकते हो, उसके बारे में हम और Telegram पे बात कर लेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों अफगानिस्तान की। श्रीलंका के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे उम्मीद करता हूं, तो वीडियो को लाइक आप लोगों ने कर दिया होगा, साथ में शेयर भी कर देना। अब दोस्तों अफगानिस्तान के प्लेयर्स का वेन्यू रिकॉर्ड आपको नहीं मिल पाएगा क्योंकि अवेलेबल नहीं है। अब अफगानिस्तान की तरफ देखें तो रहमानुल्लाह गुरबाज जो है ये आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। श्रीलंका के सामने 3 पारी में किए हैं 250, मतलब टीम में जगह बन जाएगी। अब पिछला रिकॉर्ड देखें तो 15 पारियों में 250 से 3 शतक हैं, तो और कंफर्म हो जाती है जगह। यहाँ कमजोरियों की बात करें तो लेग ब्रेक के सामने है 16 का एवरेज, लेकिन आपको जो वानिंदु हसरंगा है जो कि इस टीम के लेग ब्रेक गेंदबाज है, पावर प्ले में गेंदबाजी नहीं करते हैं, तो यहाँ पे ये दिक्कत खत्म, तो इस, इस खिलाड़ी को टीम में रखा जा सकता है। फिर इसके बाद दोस्तों इब्राहिम जादरान, इस खिलाड़ी ने श्रीलंका के सामने ऑलरेडी 2 बढ़िया पारी खेली है दोस्तों, 3 बड़ी पारी खेली, तीनों शतक हैं, जो कि पहले बैटिंग करते हुए 2, सेकंड बैटिंग करते हुए 1 है। ये खिलाड़ी कंफर्म है, रिस्क ले सकते हो तो कैप्टन बना लेना स्मॉल लीग में, क्योंकि 40% के आसपास सिलेक्शन है, इजीली विन कर जाओगे अगर थोड़ा भी बढ़िया कर दिया। वाइस कैप्टन बना लेना अगर रिस्क नहीं लेना चाहते, और कम रिस्क लेना चाहते हो तो सिर्फ टीम में रख लेना। इसके बाद अगला जो नाम है दोस्तों यहाँ से नंबर 3 पर रहमत शाह, श्रीलंका के सामने इनका रिकॉर्ड बढ़िया है, पिछले 3 सालों में भी रिकॉर्ड बढ़िया है, 7-50, 3-50 सेकंड इनिंग में, तो इस खिलाड़ी को टीम में रखा जा सकता है क्योंकि कोई कमजोरी नहीं है, तो और ज़्यादा फायदा आपको मिल जाता है। फिर आते हैं दोस्तों नंबर 4, आपको मिलेंगे हसमतुल्लाह शाहिदी। श्रीलंका के सामने 15 का एवरेज, पिछले एक साल में 32 का एवरेज है, आठ बार 50 से ऊपर का स्कोर किया है, लेकिन श्रीलंका के सामने रिकॉर्ड बढ़िया ना होने की वजह से स्मॉल लीग में नहीं रख पाऊंगा, जीएल में ट्राई कर सकते हो। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग थोड़ा परेशान करती है, 22 का एवरेज है। इसके बाद दोस्तों अगला जो नाम है नजीबुल्लाह जादरान का, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग प्लेयर है। जैसे इब्राहिम जादरान है ना, वो भी टेक्निकली स्ट्रॉन्ग प्लेयर है। ये दोनों भाई हैं और बहुत अच्छी बैटिंग करते हैं दोस्तों दोनों। अब यहाँ पे देखिए श्रीलंका के सामने 29 का एवरेज और एक पचास है। पिछले दो सालों तीन सालों के अंदर सात पचास एक शतक कर चुके हैं, तो ऑलमोस्ट देखा जाए तो हर तीसरी पारी में बढ़िया कर देते हैं। पहले बैटिंग करते हुए पाँच पचास, सेकंड बैटिंग करते हुए दो पचास है। लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने बाईस का एवरेज है, जो कि आपको नहीं मिल पाएगा श्रीलंका के पास में। फिर दोस्तों मोहम्मद नबी, नबी का गेंदबाजी रिकॉर्ड अच्छा है श्रीलंका के सामने, आप यहां पर भी देख सकते हो। छह पारी में आठ विकेट है और इनका नाम हमने बार बार देखा था कमजोरियों में। अगर इन्होंने 25 रन कर दिए, 30 रन कर दिए, साथ में एक विकेट निकाल दिया, तो आपकी ड्रीम टीम में जगह बना लेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन का काम तो नहीं हो पाएगा, लेकिन आपकी ड्रीम टीम में जगह बन जाएगी, तो आप इस खिलाड़ी को टीम में रख सकते हैं। फिर आता है दोस्तों यहाँ से नाम अजमतुल्लाह उमरज़ई, सात पारी चार विकेट इनके खाते में है। ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं अगर ज़रूरत लगती है तो, तो इस खिलाड़ी को आप जीएल में ट्राई करना। राशिद खान अभी खेल नहीं रहे। फिर नाम आता है दोस्तों नूर अहमद का। अब चूंकि यहाँ पे देखोगे तो जीरो विकेट है, लेकिन अभी अच्छा खासा एक्सपीरियंस आईपीएल का लेकर आए, तो ज़्यादा नहीं तो एक से दो विकेट की उम्मीद कर सकता हूँ। और इसके बाद दोस्तों मुजीबुर रहमान, श्रीलंका के सामने दो विकेट हैं, इनके कोटे के विकेट गए हैं नबी के खाते में, और पिछले एक सालों में इन्होंने इकतीस पारी में चौंतीस विकेट निकाले हुए हैं। अंत में नाम है दोस्तों फजल हक फारूकी और फरीद अहमद। आप इनका रिकॉर्ड देखना, नौ में पंद्रह है। कई लोग सिर्फ उन्हीं खिलाड़ियों को टीम में रखेंगे जिनका नाम सुना है। आप यहाँ पे देखें बढ़िया रिकॉर्ड है, इस खिलाड़ी को जीएल में ट्राई कर लेना अगर आप फजल हक फारूकी को नहीं रखना चाहते हो तो। वैसे इनका रिकॉर्ड भी ताबड़तोड़ है, तो ये दोनों खिलाड़ी बढ़िया हैं, दोनों को टीम में रख रख सकते हो आप। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी के बारे में। इब्राहिम जादरान, वानिंदु हसरंगा, राशिद खान का नाम हटा दीजिएगा, ये दो नाम स्मॉल लीग के लिए, और आप चाहो तो यहाँ पर रहमत शाह का नाम और ऐड कर लीजिएगा। इसके बाद गुरबाज, मेंडिस और मोहम्मद नाबी, ये आपके जीएल में ट्राई करने लायक प्लेयर हैं। अब टीम कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं। टीम में आपको कुछ चेंजेस होंगे दोस्तों टॉस के अकॉर्डिंग, वो मैं आपको Telegram पे दे दूंगा। जिन लोगों ने Telegram ज्वाइन नहीं किया है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लेना। गुरबाज, जादरान, जादरान, करुणारत्ने, निशांका, डिसिल्वा, मेंडिस, हसरंगा, नूर अहमद, रजीता और फारूकी, ये खिलाड़ी अभी टीम में है। लेकिन जो चेंजेस होंगे वो टॉस के टाइम पे बता दूंगा Telegram पे। इसको फाइनल टीम मत मानिएगा, क्योंकि दोस्तों मुझे टॉस देखना पड़ेगा कि कौन पहले बैटिंग कर रहा है कौन सेकंड, उसके हिसाब से एक दो चेंजेस होंगे तो वो आपको Telegram पे बता दूंगा। तो मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।